स्वागत है बच्चों आप सभी का आपके अपने चैनल Sanskrit ki Pathshala में। आज हम Class 9 का CHAPTER 5 Suktimouktikam लेकर के आए हैं। इसकी क्विक रिवीजन लेकर के आए हैं। पाठ के पहला प्रश्न एक पद वाला और प्रश्न उत्तर। तो इस कुछ बच्चों की हमारी डिमांड आ रही थी कि मैम एक बार फिर से रिवीजन करवा दीजिए एक पद की और प्रश्न उत्तर की। तो अपने व्यूअर्स की डिमांड को देखते हुए हम फिर से पाठ 5 सुक्तिमौक्तिकम के प्रश्न उत्तर लेकर के आए हैं। तो शुरू करते हैं। पहला एक पदेन उत्तरत विततः विततः क्षीणः कीदृशः भवति कि आचरण से गिरा हुआ व्यक्ति कैसा होता है? अक्षीणः, नष्ट हुआ। अक्षीणः का अर्थ होता है नष्ट हुआ। अगला है कस्य प्रतिकूलानि कार्याणि परेशान न समाचरेत कि कैसा हमें प्रतिकूल कार्य नहीं करना चाहिए दूसरों के साथ। आत्मनः कि जो हमारे अनुकूल नहीं है वैसा हमें दूसरों के साथ भी नहीं करना चाहिए। अगला है कुत्र दरिद्रता न भवेत, किस चीज में दरिद्रता नहीं करनी चाहिए? प्रिय वचन बोलने में। नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला है वृक्षः स्वयं कानि न खादन्ति, वृक्ष स्वयं क्या नहीं खाते हैं? फलानि, अपने फल वृक्ष स्वयं नहीं खाते हैं। विभवती, क्या चीज पहले छोटी होती है? परार्ध छाया, जो दूसरों की छाया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2। इसमें क्या करना है? अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषाया लिखत। इसमें हमें संस्कृत भाषा में प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला है यत्नेन किम रक्षेत वितम व्रतम वा, कि प्रयत्न से किस चीज की रक्षा करनी चाहिए? व्रतम अर्थात आचरण की। अगला है अस्माभिः किम न समाचरेत कीदृशम आचरणम न कर्तव्यम, कि हमें कैसा आचरण नहीं करना चाहिए। अस्माभिः आत्मनः प्रतिकूलम, जो हमारे अनुकूल नहीं है, आचरणम परः सह न कर्तव्यम, वैसा हमें दूसरों के साथ भी नहीं करना चाहिए। अगला है जंतवः केन तुष्यन्ति, लोग किस चीज से खुश होते हैं? जंतवः प्रिय वाक्य प्रदानेन तुष्यन्ति, जब प्रिय वाक्य बोला जाता है तो लोग जो है खुश होते हैं। अगला है सज्जनानां मैत्री कीदृशी भवति, सज्जनों की मित्रता कैसी होती है? सज्जनानां मैत्री पूरा लघ्वी, पहले छोटी होती है, पश्चात च वृद्धिमती भवती, और उसके बाद बढ़ती जाती है। लास्ट है सरोवराणाम हानि कदा भवति, सरोवरों की हानि कब होती है? यदा सरोवराणाम मरालः सह विप्रयोगः, मरालः का अर्थ होता है हंस और विप्रयोगः का अर्थ होता है वियोग। जब सरोवरों का जो है हंसों के साथ वियोग होता है तब तदा तेषां हानि भवति, तब उनकी हानि होती है। तो यहाँ पर हमारी क्विक रिवीजन पूरी होती है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।